राम सिया राम सिया राम जय जय राम। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। नमस्कार भाई और बहनों, बहुत साल के इंतज़ार के बाद कल Ram Mandir का उद्घाटन होगा अयोध्या में। प्रभु श्री राम अपने घर वापस आएंगे। रामलला की मूर्ति जनता के सामने ऑलरेडी लाया गया है, जहां वो एक पाँच साल के बच्चे के रूप में दिख रहे हैं। पूरे अयोध्या को सजाया गया है और देश विदेश से करोड़ों में लोग अयोध्या आए हैं प्रभु श्री राम के दर्शन के लिए। तो आज हम जानेंगे क्या है Ram Mandir का हिस्ट्री और क्यों कल ही के दिन Ram Mandir का उद्घाटन किया जा रहा है। तो पहले ये सवाल का जवाब ढूंढते हैं कि क्यों कल यानी 22 जनवरी को Ram Mandir का उद्घाटन किया जा रहा है। अगर एस्ट्रोलॉजर्स की माने तो 22 जनवरी यानी कल कर्मा द्वादशी है, जिस दिन को भगवान श्री विष्णु का दिन भी बोला जाता है। अगर पुराणों की माने तो इसी दिन भगवान श्री विष्णु कूर्म अवतार में प्रकट हुए थे। प्रभु श्री राम भगवान श्री विष्णु के ही अवतार हैं, इसीलिए इसी दिन को Ram Mandir के इनॉग्रेशन के लिए चुना गया है। अब बात करते हैं Ram Mandir के हिस्ट्री के ऊपर। अगर गवर्नमेंट गैजेट्स की माने तो सन 1528 में मुगल सम्राट बाबर के जनरल ने अयोध्या के रामकोट में अवस्थित Ram Mandir को तोड़ के वहां एक मस्जिद बनाई थी। इस स्थान को प्रभु श्री राम का जन्मभूमि भी बोला जाता है। सन 1853 में पहली बार इस मस्जिद के ऊपर सवाल खड़े करे गए, जब नवाब वाजिद अली शाह के शासन के दौरान हिंदू संगठन निर्मोही ने यह बताया कि एक हिंदू मंदिर को तोड़ के वहां बाबर का मस्जिद बनाया गया है, जिसके लिए काफ़ी रिलीजियस वायलेंस भी हुए। इस वायलेंस को ख़त्म करने के लिए छः साल बाद ब्रिटिश सरकार ने उस साइट को एक पार्टीशन बना के दो हिस्सों में बांट दिए। मुसलमानों को मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने का परमिशन दिया गया और हिंदुओं को बाहर के कोर्ट में पूजा करने के लिए बोला गया।
फिर सन 1949 में बाबरी मस्जिद के अंदर प्रभु श्री राम का एक मूर्त मिला। इसके बाद फिर से टेंशन्स बढ़े और गोपाल सिंह विशारद नामक एक व्यक्ति फैजलाबाद कोर्ट में ये अपील डाली कि श्री राम की पाई हुई मूर्ति का पूजा किया जाए। वहीं हशीम अंसारी नामक एक व्यक्ति ने अपील डाली कि मूर्त को हटाया जाए। इसके बाद सरकार ने उस जगह को लॉक कर दिया। 1980s के दौरान एक कैंपेन लॉन्च किया गया मंदिर बनाने के लिए, जहां विश्व हिंदू परिषद यानी वीएचपी एक कमेटी गठन की प्रभु श्री राम की जन्मभूमि में उनका मंदिर बनाने के लिए। 1990 साल में बीजेपी के तत्कालीन प्रेसिडेंट लाल कृष्ण आडवाणी ने एक रथ यात्रा की घोषणा की Ram Mandir प्रतिष्ठा के लिए, जो कि गुजरात के सोमनाथ से होते हुए अयोध्या तक तय की गई। 6 दिसंबर 1992 में बाबरी मस्जिद का ढांचा गिराया गया। इन सब डिस्प्यूट्स के बाद 2003 में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने डिस्प्यूटेड साइट की मायना की और उन्होंने मस्जिद के नीचे एक हिंदू कॉम्प्लेक्स होने के प्रूफ्स सबमिट किए। इसके बाद 2010 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उस जगह को तीन हिस्से में बांटने के लिए बोला, जिसमें से एक हिस्सा दिया गया रामलला को, एक हिस्सा इस्लामिक बोर्ड को और अंतिम हिस्सा निर्मोही अखाड़ा को। इस डिसीजन को तीनों ही ने, तीनों ने चैलेंज किया और 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने इस डिसीजन को स्टे कर दिया। आखिर में 2019 में ये राय दिया गया कि पूरा डिस्प्यूटेड लैंड यानी 2.77 एकड़ की ज़मीन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बनाई हुई एक ट्रस्ट के नाम किया जाए, जो कि वहाँ पर Ram Mandir बनाए। सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये भी निर्देश दिया कि एक ऑल्टरनेट 5 एकड़ की लैंड सुन्नी बोर्ड को दिया जाए, जहां पर मस्जिद बनाया जाए। 2020 साल में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने मंदिर की स्थापना के लिए फाउंडेशन स्टोन डाली और पूरे 3 साल लगे मंदिर को बनने के लिए। तो दोस्तों, ये थे Ram Mandir के इर्द गिर्द कई सवालों के जवाब। आशा करता हूँ भगवान श्री राम हम सबको आशीर्वाद दे और हम सबकी आना वाला वक्त बहुत ही अच्छा हो। इसी के साथ ये वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल Avi Tan को सब्सक्राइब भी करें। तब तक के लिए अलविदा, जय श्री राम।